ईडी ने नागरिकता संशोधन कानून के खिलाफ प्रदर्शन को लेकर बड़ा खुलासा किया है। ईडी ने दावा किया है कि पॉपुलर फ्रंट ऑफ इंडिया यानी कि PFI और रिहैब इंडिया फाउंडेशन ने CAA के खिलाफ प्रदर्शन को जारी रखने के लिए 134 करोड़ के फंडिंग की है। ईडी की टीम को PFI और उससे जुड़े करीब तिहत्तर बैंक अकाउंट की जानकारी मिली, जिसके आधार पर ये बातें कही जा रही हैं। PFI के बैंक अकाउंट से देश के कई बड़े वकीलों को पैसे दिए गए हैं। इनमें कपिल सिब्बल, इंदिरा जयसिंह का नाम शामिल है। पिछले दिनों उत्तर प्रदेश सरकार ने PFI को बैन करने की मांग की थी। CAA के विरोध में यूपी में जिस तरह से हिंसक प्रदर्शन देखने को मिले थे, उसके पीछे PFI का हाथ बताया जा रहा था। यूपी के डीजीपी ओपी सिंह ने बताया था कि राज्य के कई इलाकों में दंगा और तोड़फोड़ करने के आरोप में PFI के 25 सदस्यों को गिरफ्तार किया गया था। तो PFI का हाथ दंगाइयों के साथ, CAA के खिलाफ यूपी में हुई हिंसा में PFI की भूमिका जो है वो सामने आई थी। CAA के खिलाफ प्रदर्शन को जारी रखने के लिए 134 करोड़ का फंड दिया गया है। ईडी को PFI से जुड़े करीब तिहत्तर बैंक अकाउंट की जानकारी जो है वो मिली है, जिसे साझा किया है ईडी ने। तिहत्तर बैंक खातों में 120 करोड़ रुपए जमा किए गए। बिजनौर, हापुड़, बहराइच, शामली और डासना के कई बैंक अकाउंट में पैसे जो है छोटे-छोटे अमाउंट में भेजे गए हैं। PFI की कश्मीर यूनिट को भी पैसे दिए गए हैं। ईडी की रिपोर्ट में कांग्रेस नेता कपिल सिब्बल को फंडिंग की बात जो है सामने आ रही है। वहीं सुप्रीम कोर्ट की वकील इंदिरा जयसिंह का नाम भी शामिल है इसमें।
होगा एनआई पर हमने भी कई बार सवाल उठाए थे कि आखिर इनकी फंडिंग कहां से हो रही है, इसका खुलासा ये लोग क्यों नहीं कर रहे हैं, और आज हमारी एजेंसियों ने साफ कर दिया। और क्योंकि हमारी एजेंसियां सतर्क थीं, हमारी सरकार की इच्छा शक्ति थी आदरणीय मोदी जी की, उत्तर प्रदेश में आदरणीय योगी जी की, हमारी सरकार की इच्छा शक्ति है कि हमारे देश के लोगों को सुरक्षा और देश सुरक्षित रहना चाहिए। और इस तरह के लोगों पर हमारी नजरें, हमारी एजेंसियों की नजरें थीं, क्योंकि हमारे को पता था कि जब एक सिमी आतंकी संगठन डिक्लेयर्ड है तो उसकी विचारधारा के लोग कहाँ गए, क्योंकि पिछली सरकारों ने जो भी किया सिमी को बैन कर दिया, लेकिन सिमी से जुड़े हुए लोग कोई संस्था की विचारधारा नहीं होती है। कांग्रेस के लोग बताएं कि ऐसी टेरर फंडिंग जहां हो रही हो उस संस्था से कांग्रेस के लोगों का लेना देना क्यों है?
PFI की आतंकी फंडिंग और उस फंडिंग से धरने को मैनेज करना, उस फंडिंग से कांग्रेस और केजरीवाल का चुनाव लड़वाया जाना, उस फंडिंग से हाथों में तिरंगा लेकर जिहाद के लिए मुसलमानों को उस्काना, सड़कों पर निकालना, उनके दिलों में CAA का भय पैदा करना, एनआरसी का भ्रम पैदा करना, देश के लिए बहुत बड़ी साजिश पाकिस्तान की तरफ से हो रही है और उसके लिए कांग्रेस जिम्मेदार है।